हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम एक नए विषय के बारे में, एक नई परिभाषा के बारे में जानेंगे। और आज का जो विषय है वो है सप्तक। सप्तक जो है संगीत में महत्वपूर्ण होता है और हम इसकी परिभाषा, इसके प्रकार सभी कुछ आज जानेंगे। पहले इसकी परिभाषा। सप्तक की परिभाषा इस प्रकार दी जा सकती है। सात स्वरों के समूह को जब एक क्रम में गाया अथवा बजाया जाता है तो उसे सप्तक कहते हैं। जैसे सा, रे, गा, मा, प, ध और नी। एक सप्तक में स से नी तक स्वर होते हैं और नी के बाद जो सा आता है वह दूसरे सप्तक का आरंभ होता है। यह सप्तक पहले सप्तक से आए हुए सा से दुगना ऊंचा होता है। सप्तक तीन प्रकार का होता है। अब ये जो परिभाषा है, पहले इसको फिर से हम अच्छे से समझ लेते हैं। यानी सात स्वरों के जो क्रमिक समूह है उसको हम सप्तक कह सकते हैं। और जो एक सप्तक है उसमें मुख्य रूप से सात स्वर होते हैं। वैसे तो एक सप्तक में बारह स्वर हैं, सात शुद्ध और पांच विकृत। पर हम शुद्ध स्वरों के अकॉर्डिंग भी देखें तो सारे गा मा पा धा नी यहाँ तक एक सप्तक होता है, सा से नी तक। और नी के बाद जब सा आता है तो वो अगले सप्तक का सा होता है। और इसके बाद इसके प्रकार, सप्तक जो है तीन प्रकार के होते हैं। पहला है मंद्र सप्तक और दूसरा है मध्य सप्तक और तीसरा है तार सप्तक। इसको इस रेखा चित्र के माध्यम से हम दर्शा देंगे। अब एक एक प्रकार पर हम जाएंगे और उसको ध्यानपूर्वक समझेंगे। पहला है मंद्र सप्तक, लोअर ऑक्टिव। सप्तक को इंग्लिश में ऑक्टिव कहते हैं। तो मंद्र सप्तक की परिभाषा जो है, साधारण आवाज़ से दुगनी नीची आवाज़, यानी साधारण आवाज़ करते है जो हम बोलचाल की हमारी जो आवाज़ होती है वो उसको साधारण आवाज़ कहा जाता है। जो आम इंसान जिस जिस जो है आवाज़ में बातचीत करता है वो साधारण आवाज़ मानी जाती है। साधारण आवाज़ से दुगनी नीची आवाज़ में गाया या बजाए जाने वाला सप्तक मंद्र सप्तक कहलाता है। और इस सप्तक की आवाज़ नीची और गंभीर होती है। ज़ाहिर सी बात है, आवाज़ धीमी होगी, भारी होगी तो गंभीर लगेगी। और इस आवाज़ को गाने में हृदय पर ज़ोर पड़ता है। भातखंडे स्वरलिपि पद्धति के अनुसार, भातखंडे जी एक संगीतकार हुए हैं जिन्हों, जिनकी बनाई हुई स्वरलिपि पद्धति आज उत्तर भारत में प्रचलित है। तो भातखंडे स्वरलिपि पद्धति के अनुसार जो मंद्र सप्तक के स्वरों को दर्शाने के लिए स्वरों के नीचे एक बिंदु लगाकर उनको दर्शाया जाता है। जैसे उदाहरण में दिया हुआ है, ग, म, प, ध, नी, इन सभी स्वरों के नीचे एक पॉइंट, एक बिंदु दिया गया है, जिससे पता चलता है नीचे बिंदु है तो ये मंद्र सप्तक के स्वर है। दूसरा प्रकार, मध्य सप्तक, द मिडिल ऑक्टिव. जिस सप्तक के स्वरों की आवाज़ साधारण बोलचाल की आवाज़ जैसी होती है, उसे मध्य सप्तक कहते हैं। यह आवाज़ ना तो अधिक ऊँची होती है और ना अधिक नीची। इसकी पहचान के लिए भातखंडे स्वरलिपि पद्धति के अनुसार ही इसको पहचानने के लिए स्वरों के ऊपर या नीचे कोई बिंदु का प्रयोग नहीं किया जाता। जैसे सिंपल ये स्वर लिखे हुए हैं, सारे गामा प ध, तो इनके नीचे या ऊपर कोई बिंदु नहीं लगाया तो इसका अर्थ यह है कि ये मध्य सप्तक के स्वर हैं, मिडिल ऑक्टिव के नोट्स हैं, स्वर हैं। अगला है तीसरा प्रकार, अंतिम प्रकार, तार सप्तक, द अपर नोट्स या अपर ऑक्टिव। मध्य सप्तक से दुगनी ऊँची आवाज़ में गाया बजाया जाने वाला सप्तक, यानी मिडिल ऑक्टिव से जब आवाज़ दुगनी ऊँची हो जाती है तो वो तार सप्तक हो जाता है। तो मध्य सप्तक से दुगनी ऊँची आवाज़ में गाया अथवा बजाया जाने वाला सप्तक तार सप्तक कहलाता है। इस सप्तक के स्वरों को गाने में से मस्तिष्क पर ज़ोर पड़ता है, यानी जब भी हम वैसे भी आम बोलचाल में हम किसी को ज़ोर से बुलाते हैं, चिल्लाते हैं या ज़्यादा देर तक चिल्लाते हैं, तो आप प्रैक्टिकल करके कभी देखा भी होगा आपने, तो मस्तिष्क पे जो है ज़ोर पड़ता है और सर में दर्द भी महसूस मतलब हो सकता है। लेकिन संगीत में खैर दर्द का तो कोई इशू नहीं है। हाँ, मस्तिष्क पर ज़ोर ज़रूर पड़ता है तार सप्तक के स्वरों को गाने में। और स्वरों की पहचान के लिए इन स्वरों के ऊपर ऊपर बिंदु लगा दिया जाता है, जैसे उदाहरण में दिया गया है सा रे गा मा प ध नी। तो इस प्रकार ये सप्तक के जो है तीनों प्रकार हमने समझे। तो ये भी एक परिभाषा आती है। प्रश्न इस प्रकार आता है कि सप्तक किसे कहते हैं, सप्तक को परिभाषित करते हुए इनके कितने प्रकार हैं उनका वर्णन कीजिए। तो ये क्वेश्चन छोटी परिभाषाओं में यानी तीन नंबर के क्वेश्चन में भी आ सकता है और बड़ी परिभाषाओं में छः नंबर के क्वेश्चन में भी आ सकता है। तो आज के वीडियो में इतना ही। कल फिर नए विषय के साथ अगले वीडियो में हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। अपने घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए।